आप लोगों ने समय समय पर देखा होगा, लाभ का पद ये काफी चर्चा में बना रहता है, सुर्खियां बटोरता रहता है। और आप सभी लोगों ने देखा होगा, जब भी कोई व्यक्ति चुनाव लड़ता है तो उसके पहले अगर सरकार के द्वारा किसी नियुक्त पद पर उसकी नियुक्ति होती है तो वो इस्तीफा देकर वहां से हटकर उसके बाद ही चुनाव लड़ता है। क्योंकि आप सभी जानिए, मान लीजिए कि आप लोग सिविल सर्वेंट हैं या आप लोग स्टेट PCS के किसी पद पर हैं और आप देखिए कि अगर आपको विधायक का चुनाव लड़ना लड़ना है या लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपने देखा होगा कि आप लोग पहले वहां से अपनी एक तरह से मुक्ति लेते हैं, वहां से हटते हैं, उस पद से हटते हैं, उसके बाद चुनाव लड़ते हैं आप लोग। और इसी मामले में अभी आप देखिए कि झारखंड के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काफी खतरा मंडरा रहा है। तो आज हम लोग लाभ के पद के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे और मुझे लगता है कि इस तरह की टॉपिक अगर चर्चा में रहते हैं तो अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो मुझे लगता है कि काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है आप लोगों के लिए ये टॉपिक। और वैसे भी अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है कि आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और देश की राजनीति में आप सभी की दिलचस्पी रहती है, हर व्यक्ति की दिलचस्पी रहती है। एक बार पहले आप लोग झारखंड को देख लीजिए, ये आपके सामने स्क्रीन पर झारखंड आपको दिखाई दे रहा होगा। और झारखंड आपको मालूम होगा कि पहले बिहार का हिस्सा हुआ करता था। कहाँ? बिहार का हिस्सा हुआ करता था। और इसकी राजधानी रांची है। अगर इसके बारे में हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इससे लगे हुए राज्य बिहार है आपका, उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और पश्चिम बंगाल है। क्या है? पश्चिम बंगाल है। और अगर आप देखें झारखंड में तो इसकी स्थापना 15 नवंबर सन 2000 में राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में आपको इक्यासी सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें हैं। कितनी? चौदह सीटें हैं। यहीं के मुख्यमंत्री की बात के कारण ये चर्चा में बना हुआ है। हाल ही में चुनाव आयोग ने झारखंड के मुख्यमंत्री को इस संदर्भ में नोटिस जारी किया है कि उन्होंने 2021 में खुद को खनन पट्टा देकर लाभ का पद धारण किया था। और एक चुनाव आयोग की बात हो रही है तो मुझे लगता है कि इस तरह के किसी संगठन की, संस्थान की बात होती है उसके, तो उसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा। आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं। और जो हमारा भारतीय निर्वाचन आयोग है ना, इसकी स्थापना आप देखेंगे कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 25 जनवरी 1950 को। और आप देखेंगे कि अनुच्छेद 324 आप लोग पढ़ेंगे तो उसमें इसकी बात की गई है। और भारतीय निर्वाचन आयोग का काम होता है कि जो लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव करवाना, इनकी देखभाल करना। और जो आपके राज्य में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, नगर निगम, नगर पालिका, पंचायतों के, इन सब की देखभाल हर राज्य में अपना एक चुनाव आयोग होता है, उसका वही करता है। तो ये दोनों में अंतर जरूर याद रखिएगा।
मुख्यमंत्री के ऊपर जनप्रतिनिधित्व कानून के प्रावधानों का उल्लंघन करने का आरोप है। और लाभ के पद की अवधारणा की अगर हम लोग बात करें तो विधायिका के सदस्य के रूप में सांसद और विधायक सरकार को उसके काम के लिए जवाबदेह ठहराते हैं। और लाभ के पद का कानून के तहत अयोग्यता का अर्थ है कि यदि विधायक सरकार के तहत लाभ का पद धारण करते हैं तो वे सरकार, सरकारी प्रभाव के लिए अति संवेदनशील हो सकते हैं और अपने संवैधानिक जनादेश का निष्पक्ष रूप से निर्वहन नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए कहा जाता है कि लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। और जिसका आशा है कि निर्वाचित सदस्य के कर्तव्यों और हितों के बीच कोई टकराव नहीं होना चाहिए। और इसके लिए लाभ का पद कानून केवल संविधान की बुनियादी विशेषता को लागू करने का प्रयास करता है। विधायिका और कार्यपालिका के बीच शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, संविधान में जरूर पढ़ा होगा। लाभ के पद की बात करें तो संविधान में लाभ का पद स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया है, इस बात को जरूर आप लोग याद रखिएगा। लेकिन विभिन्न न्यायालयों द्वारा न्यायालयी फैसलों में की गई व्याख्या के द्वारा इसका अर्थ अवश्य स्पष्ट हुआ है। लाभ के पद की व्याख्या के अनुसार पद धारण धारक को कुछ वित्तीय लाभ या बढ़त या हित लाभ प्राप्त होते हैं। ऐसे मामलों में इस तरह के लाभ की राशि महत्वहीन होती है। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ चौंसठ में फैसला सुनाया कि कोई भी व्यक्ति लाभ का पद धारण पद रखता है या नहीं, इसका निर्धारण उसकी नियुक्ति की जांच द्वारा होगी। एक बात और आपको बता देता हूं, लाभ के पद की भली आप देखिए संविधान में व्याख्या ना की गई हो, लेकिन एक बात साफ है कि आप देखिए कि हमारे अदालतों द्वारा जो निर्णय दिए गए उनके आधार पर इसकी व्याख्या लगभग स्पष्ट है। और सामान्यतः एक शब्द में अगर एक लाइन में आप लोग कहना चाहें तो लाभ का पद वो होता है जिस पर सरकार के द्वारा आपकी नियुक्ति की जाती है। जैसे आप देखिए कि आप किसी अगर अधिकारी हैं किसी भी किसी भी पद पर, तो वो भी लाभ का पद ही होगा और सरकार से कुछ वित्तीय लाभ मिल रहा है, आपको बढ़त मिल रही है। निर्धारक के कारक देखें तो क्या सरकार सरकार नियुक्ति नियुक्ति प्राधिकारी है या क्या सरकार के पास नियुक्ति समाप्त करने का अधिकार है, इसके निर्धारक के कारक हो गए। क्या सरकार पारिश्रमिक निर्धारित करती है या पारिश्रमिक का स्रोत क्या है, कि शक्ति जो पद के साथ प्राप्त होती है वो क्या है। लाभ का पद धारण करने के संबंध में संवैधानिक प्रावधान भी है। भारत के संविधान में अनुच्छेद 102 1 ए और अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे एक एक में लाभ के पद का उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद एक सौ एक, एक सौ दो एक ए के अंतर्गत संसद सदस्यों के लिए तथा अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे एक ए के तहत राज्य विधानसभा के सदस्यों के लिए ऐसे किसी अन्य लाभ के पद की वो धारण करने की मनाही की गई है। और अनुच्छेद स्पष्ट करते हैं कि किसी व्यक्ति को केवल इस कारण से भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ का पद धारण करने वाला नहीं माना जाएगा कि वह एक मंत्री है। मंत्री तो आप वैसे भी जानते हैं कि चुनाव लड़कर आप लोग बनते हैं।
संविधान के अनुच्छेद 102 और एक सौ इक्यानवे में भी किसी सांसद या विधायक को सरकारी पद को ग्रहण करने की अनुमति देते हैं यदि कानून के माध्यम से उन पदों को लाभ के पद से उन्मुक्त किया, उन्मुक्ति दी गई हो, लाभ के पद से बाहर रखा गया हो। संसद ने भी संसद अयोग्यता निवारण अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ अधिनियमित किया हुआ है और जिसमें उन पदों की सूची दी गई है जिन, जिन्हें लाभ के पद से बाहर रखा गया है। संसद ने समय समय पर इस सूची में विस्तार भी किया हुआ है। क्या किया हो? विस्तार भी किया हुआ है। सर्वोच्च न्यायालय के फैसले हैं, कुछ इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। आप देखेंगे कि सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय के तीन निर्णयों के मद्देनजर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे की धारा उन्नीस एक, क्या उन्नीस एक, माफ करिए नौ ए के तहत मुख्यमंत्री को अयोग्य घोषित किया जा सकता है। इस धारा के तहत माल की आपूर्ति या सरकार द्वारा किए गए किसी भी कार्य के निष्पादन के लिए अनुबंध करना होता। उन्नीस सौ चौंसठ में सीबी के राव बनाम दंतु भास्कर राव के मामले में सर्वोच्च न्यायालय की एक संविधान पीठ ने माना कि एक खनन पट्टा माल की आपूर्ति के अनुबंध की राशि नहीं है। दो हज़ार एक में करतार सिंह भड़ाना बनाम हरि सिंह नलवा और अन्य के मामले में भी शीर्ष अदालत की तीन न्यायाधीशों की पीठ यह स्पष्ट की, किया है कि खनन पट्टा सरकार द्वारा किए गए कार्य के निष्पादन की राशि नहीं है। यदि मुख्यमंत्री को किसी प्राधिकारी प्राधिकारी द्वारा अयोग्य घोषित किया जाता है तो वो वह इसे इसे उच्च न्यायालय में चुनौती भी दे सकता है। यह निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार चार महीने के भीतर पूरा किया जाना चाहिए। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ चार के तहत एक व्यक्ति बिना सदस्य बने छह महीने तक मंत्री भी रह सकता है। आप सभी जानते हैं इस बात को और आपने देखा भी होगा, कई उदाहरण हमारे देश में देखने को मिल जाएगा कि अगर आप लोग किसी भी सदन के सदस्य नहीं है, अगर स्टेट की, राज्य की बात पहले कर लेते हैं और आपको अगर मुख्यमंत्री बनना है या मंत्री बनना है तो ये जरूर नहीं, जरूरी नहीं है कि आप, आप लोग आप विधानसभा या विधान परिषद के सदस्य हों जिस समय आप लोग मुख्यमंत्री या मंत्री बन रहे हैं। लेकिन क्या होता है कि जब आप लोग मुख्यमंत्री या मंत्री बन जाते हैं तो उसके छह महीने के अंदर आपको चुनाव लड़ना होता है, जहां विधानसभा है विधानसभा से और जहां पर विधान परिषद है विधान परिषद से, दोनों में से किसी एक से। और कई राज्यों में आप देखते हैं कि केवल विधानसभा है तो विधानसभा का सदस्य बनना होता है आपको। और इसी तरह आप देख लोकसभा और राज्यसभा की अगर हम बात करें, केंद्र में बात करें, तो अगर आपको प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री बनना है, मंत्री बनना है केंद्र में, तब भी आप लोगों की लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य होना जरूरी नहीं है जिस समय आप लोग मंत्री बन रहे हैं या आप प्रधानमंत्री बन रहे हैं। लेकिन छह महीने के अंदर आपको या तो लोकसभा सदस्य बनना होता है या राज्यसभा सदस्य चुना जाना जरूरी होता है, वरना आप देखिए कि आपको पद अपना छोड़ना पड़ेगा। और इसका उदाहरण अगर आप देखें तो मुख्यमंत्री आपने देखा होगा उद्धव ठाकरे, हाल ही में आपने देखा है कि महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री बनाए गए थे और जिस समय ये मुख्यमंत्री बनाए गए थे उस समय किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे, आप सभी जानते हैं।
और फिर उन्होंने, आपने देखा है, विधान परिषद के जरिए, विधान परिषद के जरिए वो सदस्य बने और अब मुख्यमंत्री अभी तक हैं। अभी हाल ही में आपने देखा होगा एस जयशंकर को आप जानते हैं, हमारे विदेश मंत्री साहब हैं। और आपने देखा होगा कि जिस समय ये विदेश मंत्री बने थे उस समय वो राज्यसभा के सदस्य नहीं थे, लेकिन आगे चल के राज्यसभा के सदस्य बने। समझ रहे हैं आप लोग? तो ये जरूर याद रखिएगा। चलिए, इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर आपको रखनी चाहिए।